हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए, बात करते हैं ITI first year exam की। जल्दी आपके engineering ड्राइंग्स के पेपर शुरू होंगे, तो ऑल ट्रेड्स के लिए आज की इस वीडियो में आपके लिए very most important question paper लेके आ चुका हूँ। यही पेपर आएगा आपकी परीक्षा में, रट डालिए इन प्रश्नों को। अगर आपको पेपर में पास होना है तो इस पूरे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और वीडियो में आपको जितने भी क्वेश्चन बताता हूँ, अगर आप उन सभी की तैयारी करके चल जाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप पेपर में पास जरूर हो जाओगे। तो इसलिए इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को ध्यान से जरूर देखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी जरूर कर दीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने, सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, तो सभी क्वेश्चनों को आप साथ-साथ कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए और मेरे साथ बनाते हुए चलिएगा। पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है draw the free hand sketch of scriber. इसमें आपको क्या करना है, स्क्राइबर का क्या है, फ्री हैंड स्केच क्या है, ड्रॉ करना है। ये क्वेश्चन आपके कम से कम 10 से 15 नंबर में पूछा जाएगा। तो चलिए मैं आपको स्क्राइबर का क्या है, फ्री हैंड स्केच दिखा देता हूँ। देखिए ये है स्क्राइबर का फ्री हैंड स्केच। इस प्रकार से ये आगे से नुकीला होगा, पीछे से ये इसकी जो शैंक से ये मुड़ी होगी जिसे हम बेंट पॉइंट कहते हैं। ये 90 डिग्री पर क्या है आपके मुड़ी हुई होती है। ये इसका क्या है, जो ये है स्ट्रेट पॉइंट होता है, ये इसकी क्या होती है, ग्रिप होती है। साथ साथ आप फ्री हैंड स्केच बनाने के साथ ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, जितने भी इसके प्रमुख भाग हैं उनके आप नाम जरूर लिख दीजिएगा। इससे जितने भी आपके, जैसे ये 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा तो आपको 15 में से क्या है 15 नंबर पूरे मिल जाएंगे और जो एग्जामिनर है वो भी इससे पूरा इंप्रेस हो जाएगा, आपका एक भी नंबर क्वेश्चन में नहीं कटेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है draw the free hand sketch of single cut flat file. इस क्वेश्चन में आपको फ्री हैंड स्केच बनाना है किसका, सिंगल कट फ्लैट फाइल का। तो चलिए मैं आपको सिंगल कट फ्लैट फाइल के क्या है चित्र दिखा देता हूं किस प्रकार से ये बनेगी। तो देखिए ये है सिंगल कट फ्लैट फाइल, ध्यान से देख लीजिए। ये इसमें क्या है, सिंगल सिंगल कट लगे हुए हैं, कितने डिग्री पर, 60 डिग्री पर लगे हुए हैं और ये बिल्कुल क्या है फ्लैट फाइल है। तो ये सिंगल कट फ्लैट फाइल का क्या है फ्री हैंड स्केच रहेगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे जरूर ड्रा करके जाइएगा पेपर से पहले। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में आपको क्या करना है, draw the free hand sketch of inside caliper. इसमें आपको क्या करना है, फ्री हैंड स्केच डायग्राम बनाना है इनसाइड कैलिपर का। तो चलिए हम बनाते हैं इनसाइड कैलिपर का फ्री हैंड स्केच। तो देखिए दोस्तों ध्यान से देखिएगा और साथ साथ स्क्रीनशॉट भी लेते हुए चलिएगा, या फिर अपनी किताब में आपके पास है तो किताब में आप इन्हें ढूंढ सकते हैं। तो ये है इनसाइड कैलिपर का फ्री हैंड स्केच डायग्राम। तो ये आपको इस प्रकार से बनाना है, इसे आप रट कर चले जाना, एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है draw the neat free hand sketch of square thread. इसमें आपको क्या करना है, स्क्वायर थ्रेड की क्या है, फ्री हैंड स्केच बनाना है। तो चलिए मैं आपको स्क्वायर थ्रेड का क्या है फ्री हैंड स्केच डायग्राम दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये रहा स्क्वायर थ्रेड का neat free hand sketch diagram, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, स्क्वायर चूड़ी कहते हैं। थ्रेड को क्या कहा जाता है, चूड़ी कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये स्क्वायर थ्रेड बनेगा। इसकी डायमेंशन विमा होगी यहाँ से यहाँ तक की और यहाँ से यहाँ तक की ये हाइट। ये क्या है, इंटरनल थ्रेड होगा और ये एक्सटर्नल बाह्य थ्रेड होगा, ये आंतरिक थ्रेड होगा, ये इसके हाइट वगैरह रहेगी। तो चित्र बनाने के बाद आप इसे ढंग से क्या है इसका नामकरण कर दीजिएगा, इसकी जितनी भी विमाएँ हैं वो भी लिख दीजिएगा और एरो वगैरह सब कुछ आपको क्या है ढंग से निर्माण करना है, साफ सुंदर निर्माण करना है। जितनी आपकी ड्राइंग साफ सुंदर रहेगी उतने क्या आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे, ज़्यादा आपके पास होने के चांसेस रहेंगे। और ड्राइंग शीट को बिल्कुल भी काला या गंदा मत कीजिएगा, बार बार क्या है रफ मत कीजिएगा, एक बार में साफ और सुंदर चित्र बनाइएगा। अगला क्वेश्चन है draw the neat free hand sketch of bolt and nut assembly. इसमें आपको बोल्ट और नट का क्या है असेंबली डायग्राम बनाना है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस प्रकार से ये आपके बोल्ट एंड नट का क्या है असेंबली डायग्राम बनेगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आईटीआई परीक्षा में अभी तक ये दो से तीन बार क्वेश्चन क्या है पूछा जा चुका है। तो इस प्रकार से आपको बोल्ट एंड नट असेंबली का क्या डायग्राम बना देना है, जिसे ये इसकी क्या रहेगी, शैंक है, ये इसका थ्रेड है, ये नट है, ये इसका क्या हो जाएगा, हेड हो जाएगा। तो इस प्रकार से नट एंड बोल्ट असेंबली का क्या है आपका डायग्राम बन जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो कि सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है, इसी क्वेश्चन पे आपका क्या है ड्राइंग निर्भर करती है, आप पास होगे या नहीं। ये कम से कम 30 से 45 नंबर के बीच आता है। जिसको भी ये जो आता है क्वेश्चन वो ड्राइंग में डेफिनेटली पास है अच्छे नंबरों से। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है draw three views of given isometric view in third angle projection, जिसमें आपको फ्रंट व्यू निकालना है, साइड व्यू निकालना है और इसका क्या है टॉप व्यू निकालना है। ये रहा इसका डायग्राम, ध्यान से इसे देख लीजिए। मैं ये नहीं कहूँगा यही डायग्राम आपके एग्जैक्ट एग्जाम में आ जाएगा। आपको फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल से प्रोजेक्शन दिया होगा आइसोमेट्रिक, उसी का आपको क्या है व्यू निकालना है। चलिए मैं इसको आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से इसका निकलेगा व्यू डायग्राम। तो ये रहा आपके जो डायग्राम दिया गया था, इस प्रकार से ये इसका क्या है साइड व्यू निकलेगा, ये फ्रंट व्यू निकलेगा और ये क्या है इसका टॉप व्यू निकलेगा। ठीक है, और all dimension are in M M, ये आप लाइन जरूर लिख दीजिए, लिख दीजिएगा, क्योंकि इसके जो एरो पर यानी कि इसकी एरो लाइन पर जो विमाई दी जाती है उस पर एम एम नहीं लिखा जाता। ये सभी को मेंशन रहता है कि all dimension are in M M ही होती है। आप जो भी एरो बनाएं, एरो से एरो मिलाकर एरो बनाइएगा, बिल्कुल साफ सफाई से। ये प्लस का जो डायग्राम बना के आपको क्या करना है, साइड व्यू, फ्रंट व्यू और टॉप व्यू निकालना है। बहुत ही अच्छे और सुंदर से ये चित्र बना दीजिएगा, डेफिनेटली आप एग्जाम में पास हो जाओगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है draw the free hand sketch of micrometer. इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, माइक्रोमीटर का क्या है, फ्री हैंड स्केच बनाना है। चलिए मैं आपको माइक्रोमीटर का फ्री हैंड स्केच दिखा देता हूँ। तो ये आपको अपनी बुक में भी मिल जाएगा। इस प्रकार से ये फ्री हैंड स्केच बनेगा माइक्रोमीटर का। या यहाँ पे इसका लॉक नट है, ये इसकी स्लीव है, ये इसका ट्रेम्बल आ जाएगा, ये बैरल स्प्रिंग आ जाएगा, ये स्पिंडल नट आ जाएगा, ये एडजस्टिंग नट आ जाएगा। इस प्रकार से क्या है, ये पूरा क्या है फ्री हैंड स्केच आपको क्या करना है, माइक्रोमीटर का बनाना है। ये इसके सभी नाम आप रट कर चले जाना, एरो लगा के इसके आप नामकरण भी दर्शा देना। ये जो माइक्रोमीटर है आपको अपनी ड्राइंग या फिर थ्योरी की बुक में भी मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन जरूर कवर कर लीजिएगा परीक्षा से पहले। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है draw the neat free hand sketch of outside caliper. पहले मैंने आपको क्वेश्चन में कवर कराया था इनसाइड कैलिपर, कौन सा, इनसाइड कैलिपर। अब क्वेश्चन में कवर कराऊंगा आउटसाइड कैलिपर, क्योंकि एग्जाम में दोनों ही पूछे जा सकते हैं। ये नहीं कि इनसाइड पूछ लिया तो आगे एग्जाम में आउटसाइड नहीं पूछा जाएगा, ऐसा नहीं, इनसाइड आउटसाइड कई बार दोनों भी क्वेश्चन में दिए जा सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे आउटसाइड कैलिपर की। तो ये रहा आउटसाइड कैलिपर। इस प्रकार से आपको क्या करना है, आउटसाइड कैलिपर बनाना है। ये यहाँ तक ये दोनों सिरे इससे क्या, क्या हो जाएंगे, लेंथ हो जाएंगे, ये इसके स्प्रिंग जॉइंट हो जाएंगे, फर्म जॉइंट हो जाएंगे, ये इसका क्या है, एडजस्टिंग नट हो जाएगा। तो ये आप डायग्राम नोट कर लीजिएगा आउटसाइड कैलिपर का। और एक मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया था कौन सा, इनसाइड कैलिपर। तो इनसाइड कैलिपर और आउटसाइड कैलिपर आपको क्या करना है, दोनों डायग्राम बना के चले जाना है। जो भी मैं आपको फ्री हैंड स्केच के डायग्राम बता रहा हूँ, ये कम से कम दो से तीन क्वेश्चन इस प्रकार से आते हैं और ये दस से पंद्रह नंबर के होते हैं। अगर आपको ये दो से तीनों क्वेश्चन कवर हो जाएंगे तो लगभग आपके तीस नंबर कवर हो जाएंगे और आपका क्या है, पास होने का संपूर्ण जुगाड़ इसमें से हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में क्या करना है आपको, draw the free hand sketch of combination plier. इसमें आपको क्या करना है, कॉम्बिनेशन प्लायर के फ्री हैंड स्केच बनाने। तो इसमें काफ़ी इसके मुख्य भाग होते हैं, जैसे ये देखिए कि सामान्य प्लायर जिसे हम कॉम्बिनेशन प्लायर कहते हैं, ये इसका हो जाएगा। अगर क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि एंड कटिंग प्लायर, तो ये डायग्राम है आपके एंड कटिंग प्लायर का। अगर पूछ लिया जाए कि draw the free hand sketch of round nose plier, ये यहाँ से देखिए राउंड नोज प्लायर है, तो ये भी आप कवर कर लीजिएगा। एक होता है डायगोनल कटर या फिर जिसे कहते हैं साइड कटिंग प्लायर। एक क्वेश्चन इस प्रकार से प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया था कि draw the free hand sketch of side cutting plier, तो ये साइड कटिंग प्लायर का क्या है, फ्री हैंड स्केच हो जाएगा। एक होता है आपके लॉकिंग प्लायर, इसे भी आप ज़रूर बना के चले जाइएगा। एक होता है फ्लैट नोज प्लायर। तो मैंने आपको छह मेन प्लायर बता दिए हैं जो क्या ज़्यादातर ड्राइंग एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है draw a regular hexagon by अर्धवृत्त method, यानी कि जो अर्धवृत्त विधि के द्वारा आपको क्या करना है, रेगुलर हेक्सागन का निर्माण करना है, जिसकी जो साइड लेंथ यानी कि जो साइड की भुजा की लंबाई होगी वो कितनी होगी, तीस एम एम आपको रखनी है। और ये किस विधि के द्वारा आपको बनाना है, तो ये आपको अर्धवृत्त विधि के द्वारा बनाना है। ये क्वेश्चन भी बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ड्राइंग के एग्जाम में कम से कम 10 से 15 नंबर का ये क्या है क्वेश्चन होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ इस प्रकार से ये क्या है अर्धवृत्त विधि के द्वारा आपको क्या है हेक्सागन का निर्माण किया गया है। हेक्सागन में कितनी भुजा होती है, एक दो तीन चार पाँच छः। तो इस प्रकार से क्या है हेक्सागन का निर्माण किया गया है। ध्यान से देख लीजिए, इसमें जो भुजा रखी गई है वो कितनी रखी गई है, थर्टी एम एम रखी गई है, जो कि मेंशन होती है क्योंकि all dimension are in M M होती है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है draw the free hand sketch of taper shank twist drill. इसमें टेपर शैंक ट्विस्ट ड्रिल का आपको क्या करना है, फ्री हैंड स्केच बनाना है। चलिए मैं आपको इसका आंसर दिखा देता हूँ। देखिए इसमें भी दो बनते हैं, एक तो होता है टेपर शैंक, तो टेपर शैंक की शैंक जो है वो कुछ इस प्रकार रहेगी। एक होता है स्ट्रेट शैंक, स्ट्रेट यानी कि बिल्कुल सीधी शैंक होती है, और ये क्या है थोड़ी सी टैपर होती है आगे से ऐसी नुकीली सी मुड़ी हुई होती है। तो ये है टेपर शैंक का। अगर एग्जाम में पूछा जाए free hand sketch of straight shank twist, तो उसमें स्ट्रेट शैंक में आपको ये बना देना है। अगर क्वेश्चन में टेपर शैंक कहा जाए तो टेपर शैंक में आपको क्या कर देना है, ये बना देना है। तो आज की इस वीडियो में हमने ड्राइंग के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर लिया। ऐसा पेपर आपके एग्जाम में आएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।